नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Fantasy talent hub YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों वीडियो में आज की हम बात करेंगे पाकिस्तान वुमेन्स और न्यूजीलैंड वुमेन्स के बीच होने वाले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के मैच नंबर 19 के बारे में। अब इंडिया का क्वालिफिकेशन डिपेंड करेगा इस मैच के ऊपर। अगर पाकिस्तान वुमेन्स जो है वो न्यूजीलैंड वुमेन्स को हरा देती है तो इंडिया क्वालिफाई कर सकती है। लेकिन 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 दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ है, मैं नहीं चाहूँगा इंडिया ऐसे क्वालिफाई करे, क्योंकि इंडिया वुमेन्स की जो टीम है वो डिजर्व नहीं करती है आगे जाना। उतना बेहतर क्रिकेट उन्होंने खेला नहीं है। हालांकि दोस्तों हम पूरी तरह से सपोर्ट इंडिया को ही करते हैं, लेकिन चाहते यही है कि अच्छा क्रिकेट खेलकर जीता जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। अभी दोस्तों लास्ट मैच भी इंडिया ऑस्ट्रेलिया वुमेन को नहीं हरा पाई। उसके पहले जब जब इंडिया वुमेन्स के सामने सामने अच्छी टीमें आई हैं, इंडिया वुमेन्स ने स्ट्रगल किया है। पाकिस्तान को हरा देती है, श्रीलंका को हरा देती है, लेकिन न्यूजीलैंड वुमेन्स को नहीं हरा पाई, ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स को नहीं हरा पाई। तो ऐसे क्वालिफाई करने का फायदा भी नहीं है। आप लोगों का क्या मानना है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। हाल फिलहाल में हम इस मैच के बारे में डिटेल से बात करते हैं कि कौन कौन सी ऐसी प्लेयर्स हैं जिनको टीम में शामिल करना है। चलिए सबसे पहले दोस्तों Telegram पर हो या नहीं, जितने भी लोग आज हमें पहली बार देख रहे हैं उन लोगों से कहूंगा कि जिन लोगों ने Telegram ज्वाइन नहीं किया है वो ज्वाइन करके रखो, क्योंकि वहीं पर आपको फाइनल टीम मिलती है जो आपके लिए एक बेनिफिशियल टीम होगी। साथ ही साथ इंस्टाग्राम पर जुड़ जाना। इन दो जगहों पर अगर आप लोग हमारे साथ में जुड़ जाते हैं ना तो आपको बेनिफिट ही होगा, ये मैं गारंटी के साथ में कह सकता हूँ। लिंक इसका जो है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कॉमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और हमारे साथ में जुड़ जाइएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं सबसे पहले वेन्यू के बारे में। मैच कहाँ है? दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम पे। इस मैदान के ऊपर टोटल कितने मैचेस हो चुके हैं? तेरह मैचेस, जिनमें से आठ बार हमने क्या देखा है कि जो चेस करने वाली टीम ने उसने जो चेस करने वाली टीम है उसने मैच को विन किया है। हालांकि यहाँ पे मैच जीतने के जो चांसेस हैं न्यूजीलैंड के लगभग 98% है और पाकिस्तान के सिर्फ दो परसेंट। दो परसेंट भी इसलिए कर रहा हूं क्योंकि क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है, कोई भी कुछ भी कर सकता है, इसलिए दो परसेंट हमने फिर भी लेके चल रहे हैं। अब बात करें पिछले कुछ मैचेस के बारे में, बांग्लादेश ने 106 बनाया, साउथ अफ्रीका ने मात्र तीन विकेट गंवाकर मैच को विन किया, पाकिस्तान ने बयासी किया था, ऑस्ट्रेलिया ने इजीली चेस किया, इंडिया वुमेन ने एक सौ बहत्तर बनाया था जो श्रीलंका चेस नहीं कर पाई थी, और इसके पहले साउथ अफ्रीका ने एक सौ छियासठ किया था जो कि स्कॉटलैंड वुमेन चेस नहीं कर पाई। अब आपको एक चीज यहाँ पे क्लियर समझ में आ जाएगी, जब बड़ी टीम गेंदबाजी कर रही है तो स्कोर बन रहा है डेढ़ सौ से कम, जब बड़ी टीम बैटिंग कर रही है तो स्कोर बन रहा है डेढ़ सौ से ज्यादा।
तो ये चीज़ आप बिल्कुल क्लियर समझ लेना कि अगर न्यूजीलैंड वुमेन पहले बैटिंग करती है तो स्कोर 150 से ऊपर जा सकता है और अगर पाकिस्तान वुमेन पहले बैटिंग कर रही है तो स्कोर लगभग होगा 110, 115 और 120 के आसपास। हो सकता है कि 100 से नीचे भी रुक जाए। अब जब पहले बैटिंग कर रही है बड़ी टीम मतलब न्यूजीलैंड की टीम, तो आप बल्लेबाज बैटर को अपना कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो और अगर गेंदबाजी कर रही हो तो फिर बॉलर्स पर ही आपको अपना कैप्टन और वाइस कैप्टनसी का सिलेक्शन करना है। ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। अब बात करें अगर स्कोर करने वाले प्लेयर की, तो बांग्लादेश की तरफ से नंबर तीन के प्लेयर ने स्कोर किया। यहाँ पर भी हरमनप्रीत कौर का स्कोर था, यहाँ पे तज़मिन ब्रिट्स का स्कोर था और यहाँ पे आलिया रियाज का स्कोर था। तो क्या देखने मिला है कि पहली इनिंग में टॉप थ्री ने अच्छी बैटिंग की है, लगभग 20-25 रन। अगर पाकिस्तान वुमेन बैटिंग कर रही है तो आप टॉप थ्री से उम्मीद कर सकते हो और अगर इसको न्यूजीलैंड वुमेन अगर पहले बैटिंग कर रही है तो फिर वहाँ पे तो वैसे भी आ, आ, सोफी डिवाइन या फिर एमिलिया केयर मिलेंगी जो कि अच्छी बैटर हैं। फिर आपको सेकंड इनिंग की तरफ देखना है तो तज़मिन ब्रिट्स ओपन नंबर चार, नंबर आठ और ओपन। तो ऐसी कोई खास कंसिस्टेंसी है नहीं, लेकिन आ, सेकंड इनिंग में जब बड़ी टीम ने बैटिंग की है तो तीन और एक विकेट हमें मात्र देखने मिला है, तो वही आपको देखने मिलेगा। अब स्पिनर्स और फास्ट बॉलर्स का रोल कैसा है? चार विकेट स्पिनर्स के, छह विकेट स्पिनर्स के, नौ विकेट स्पिनर्स के और आठ विकेट स्पिनर्स ने निकाले हैं। मतलब स्पिनर्स जो हैं वो आपके लिए प्राइम चॉइस बनकर आती हैं, स्पिनर्स को टीम में पिक करके चलना है। तो दोस्तों ये जो चीज़ें हैं, ये जो हमने बात की है पिच से रिलेटेड, ये आपको मदद करती है कि किस तरीके का पैटर्न तैयार करना है। अब दोनों टीम्स के अगर हेड टू हेड की बात करें तो दोनों टीमों ने टोटल 11 मैचेस खेले हैं, जिनमें से न्यूजीलैंड वुमेन ने 9 मैचेस को विन किया है और पाकिस्तान वुमेन सिर्फ दो मैच को विन कर पाई है। अभी लास्ट टाइम जब ये दोनों टीमें दिसंबर में आमने सामने हुई थी तो पाकिस्तान ने एक सौ सैंतीस का स्कोर किया था। डकवर्थ लुइस से न्यूजीलैंड ने 101 बनाया, मैच को विन किया। 43 था सिदरा अमीन का, सूजी बैट का इक्यावन, एमिलिया केर ने 35 रन प्लस तीन विकेट निकाले थे और कार्सन के दो विकेट थे। इसके पहले एक और मैच हुआ था जिसमें पाकिस्तान ने एक सौ सैंतीस किया था। हालांकि ये मैच न्यूजीलैंड चेस नहीं कर पाई थी, जिसमें मुनीबा अली का 35 था, आलिया रियाज का 32 था, फातिमा सना और सादिया इकबाल तीन और दो विकेट। अब एक बड़ी कमाल की चीज़ है, अगर आपको लग रहा है कि पाकिस्तान इस मैच को विन कर रही है तो ये जो चार प्लेयर है ना, ये इन पे अपना दाव लगा देना। एक खिलाड़ी और लिख देता हूं नीचे, निदादार। बस ये जो पांच प्लेयर है ना, यही आपको परफॉर्मेंस करके देंगी। इन पांच में से आपको परफॉर्मेंस मिल जाएगा अगर पाकिस्तान वुमेन मैच को विन करती है तो।
नहीं तो आपको इनमें से इक्का दुक्का प्लेयर मिलेंगी। बाकी न्यूजीलैंड वुमेन्स की साइड से फ्रैन जोन्स के दो विकेट थे, पेनफोल्ड ने दो विकेट निकाले थे और हैना रो का तैंतीस रनों का स्कोर था। अब बात करेंगे दोनों टीम्स की प्लेयर्स के बारे में, किसके रिकॉर्ड बेहतर है और किसको टीम में शामिल कर रहा है। सबसे पहले दोस्तों, अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, कमेंट नहीं किया है, तो इंतजार किए बिना वीडियो को लाइक और कमेंट कर दीजिए, जिससे कि हमारा भी थोड़ा सा आ, अंदर से ऐसा लगे कि यार भाई मेहनत कर रहे हैं तो थोड़ा सपोर्ट मिल रहा है, थोड़ा मोटिवेशन हो जाना चाहिए। अब ज़रा देखें, सूजी बैट्स और प्लेमर ओपन कर रही हैं, एमिलिया केर नंबर तीन और सोफी डिवाइन नंबर चार पर आपको मिलती है। एमिलिया केर ये आपको डेथ ओवर में गेंदबाजी करके देती है, सोफी डिवाइन भी सोलहवां ओवर डाल रही है। नई गेंद के साथ में गेंदबाजी करने आती हैं ईडन कार्सन और रोज मेरी मेयर। अब अगर सामने वाली टीम मतलब पाकिस्तान वुमेन्स का टॉप ऑर्डर कमजोर है तो ये जो दो प्लेयर्स हैं ये आपके लिए बहुत बहुत बेहतर प्लेयर बन जाएंगी वाइस कैप्टन और कैप्टनसी के लिए। क्यों? क्योंकि ये आपको पूरे लगभग पांच ओवर नई गेंद से दे रहे हैं और नई गेंद से अगर विकेट निकलना शुरू हुए और ऊपर का जो उनका बैटिंग ऑर्डर है वो अच्छा नहीं है तो इनको फ़ायदा सबसे ज़्यादा होगा। मतलब कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए आपके पास में ये बेहतर चॉइस निकल कर सामने आते हैं। इसके बाद अब हम बात कर लेते हैं कि वेन्यू रिकॉर्ड कैसा है। इस मैदान के ऊपर न्यूजीलैंड वुमेन ने एक मैच खेला है जिसमें सबसे अच्छी बैटिंग की थी सोफी डिवाइन ने, प्लीमर का चौंतीस था और सत्ताईस बनाए थे सूजी बैट ने। गेंदबाजी में ली थुहू के तीन विकेट थे, चार विकेट थे रोजमेरी मेयर के और ईडन कार्सन ने दो विकेट निकालकर टीम को दिए थे। देखो दोस्तों, रोजमेरी मेयर जिन्होंने नई गेंद से गेंदबाजी की थी, चार विकेट मारे थे। अब पहला नाम है सूजी बैट का, जिनका सिलेक्शन परसेंटेज है बयासी, पाकिस्तान वुमेन के सामने पचास का बैटिंग एवरेज, पिछले एक साल में लगभग तीस का बैटिंग एवरेज है, दोनों इनिंग्स का रिकॉर्ड अच्छा है, कमजोरी कुछ भी नहीं है, कंफर्म प्लेयर है। अगर आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहते हो तो पहले बैटिंग कर रही है अगर ये टीम तो कैप्टन या कैप्टन तो खैर नहीं, वाइस कैप्टन बना सकते हो। फिर है प्लेमर। प्लेमर का रिकॉर्ड पाकिस्तान वुमेन के सामने उतना अच्छा नहीं है, सोलह का बैटिंग एवरेज है और पिछले एक साल की अगर मैं बात करूं तो इनका उन्नीस का बैटिंग एवरेज है। हालांकि पिछले मैच में पचास बनाया था क्योंकि सामने वाली टीम बहुत ही ज़्यादा छोटी टीम थी। लेग स्पिन इनको थोड़ा परेशान करती रही है और इस टीम के पास में दो लेग स्पिनर हैं, एक तो साइदा अरूब शाह, दूसरी है तौबा हसन। फिर नंबर तीन पर आपको कौन मिलता है, अमीलिया कैर। ये सबसे इंपॉर्टेंट पिक है जिनका सिलेक्शन सत्तानवे परसेंट है। ये कैप्टनसी की ही दावेदार है, इनसे बेटर कैप्टन आपको मिलेगी नहीं। नब्बे परसेंट लोगों की कैप्टन आपको यही मिलने वाली है। तो एक तरह से मैं ये कह सकता हूं कि इनको हमें नहीं छोड़ना है और दोस्तों कैप्टन भी बनाना है।
पहले बैटिंग कराओगे तो लगभग एक पचास तेईस का एवरेज, सेकंड बैटिंग में दो पचास है। पाकिस्तान वुमेन के सामने 35 का हाईएस्ट है और 11 विकेट निकाल चुकी हैं। वैसे 33 विकेट इनके खाते में दर्ज है, कैप्टनसी के लिए इनसे अच्छी चॉइस नहीं है। फिर है सोफी डिवाइन, गेंदबाजी कर लेती हैं लेकिन रेगुलर नहीं है। पाकिस्तान वुमेन के सामने 5 विकेट है और बैटिंग में 27 का बैटिंग एवरेज है। पहले बैटिंग करते हुए 3 बार 50 से ऊपर का स्कोर किया है। लेग स्पिन इनको थोड़ा परेशान करती है। साइदा अरूब शाह और तौबा हसन यहाँ पर मौजूद हैं जो कि थोड़ी परेशान कर सकती हैं। इसके बाद है ब्रूक हॉलीडे। ब्रूक हॉलीडे की अगर बात की जाए तो दोस्तों ये प्लेयर आपके लिए डिफरेंशियल पिक का काम कर सकती है। इसका इस्तेमाल आप किस तरीके से कर सकते हो? इसका इस्तेमाल आप कर सकते हो कि अगर आप प्लेमर को टीम में जगह नहीं दे रहे हो तो आप ब्रूक हैलीडे पे आ जाना। और ऐसा आप कब कर पाओगे? ऐसा आप तब कर पाओगे जब पाकिस्तान वुमेन कर रही होगी पहले गेंदबाजी और न्यूजीलैंड वुमेन पहले बैटिंग कर रही होगी, तब आप ये रिस्क उठा सकते हो। और ये रिस्क आपको तभी उठाना है, पहले बैटिंग कर रही हो अगर न्यूजीलैंड वुमेन की टीम। ऑर्थोडॉक्स इनको परेशान करता है, करती है, पार्ट टाइम गेंदबाजी कर लेती है ये, लेग स्पिन गेंदबाजी भी इनको दिक्कत देती है। यहाँ पे साइदा, सादिया, तोबा और नशारा संधू चार ऐसी प्लेयर हैं जो ऐसी गेंदबाजी करती हैं। फिर है मैडी ग्रीन, विकेट कीपर है। विकेट कीपर में मुनीबा अली अच्छी चॉइस है क्योंकि एक तो वो ओपन करने आती हैं और दूसरी चीज़ ये है कि वो भी अच्छी बैटिंग कर लेती हैं, तो मुनीबा अली बेटर चॉइस है। मैडी ग्रीन को अगर रखना है तो ये आप अपने हिसाब से तय कर लेना, पहले बैटिंग करते हुए ही रखना अगर रखना हो तो, सेकंड बैटिंग में ये गलती मत कर देना। इसके बाद है ईसाबेल गैस, ये भी आपके लिए दोस्तों उसी तरह का सिलेक्शन है कि पहले बैटिंग करते हुए अगर रखना चाहो तो ले सकते हो, बाकी मेरे हिसाब से लेने का फायदा अभी है नहीं, तो इनको भी मैं छोड़ के ही चल रहा हूँ। और इनका तेरह का बैटिंग एवरेज है। अब आती है गेंदबाज, ली तुहू कंफर्म प्लेयर है। गेंदबाज हमें इस टीम के सारे रखने पड़ेंगे, क्यों? कारण आप देख सकते हैं कि इनका रिसेंट फॉर्म, हालांकि पिछले दो मैचेस में विकेट नहीं आया, उसके पहले तीन मैचेस में अच्छी गेंदबाजी, 22 पारी 27 विकेट, 5 पारी 3 विकेट है। लेग कैस्पेरेक की बात करेंगे तो इन्होंने तीन में तीन पाकिस्तान के सामने, वैसे 18 में 23 है और 43% का सिलेक्शन है इनका। इसके बाद अगला नाम आपको मिलता है ईडन कार्सन, तीन पारी तीन विकेट इनके पास और 19 में 22 विकेट ये निकाल चुकी हैं और इनका सिलेक्शन परसेंटेज चौवन का है। और अंत में नाम है रोज मेरी मेयर, जो कि इस मैदान के ऊपर पहले चार विकेट निकाल चुकी हैं और 16 पारी 15 विकेट इनके खाते में दर्ज है। अब बात करेंगे पाकिस्तान वुमेन्स के बारे में। हो सकता है कि न्यूजीलैंड वुमेन्स की आपको अच्छी नॉलेज हो क्योंकि सभी प्लेयर्स अच्छा कर रही हैं, आपको वैसे भी आठ से नौ प्लेयर रखने हैं तो एक दो प्लेयर तो कोई भी छोड़ देगा जो कि मिडिल ऑर्डर में बैटिंग कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान वुमेन्स की तरफ से कौन-कौन सी प्लेयर्स हैं जिन पे हम दाव लगा सकते हैं, तो ज़रा देख लेते हैं। सबसे पहले आप इनकी पावर प्ले की गेंदबाजी देखें, सादिया इकबाल है जो कि ज़्यादातर गेंदबाजी कर रही है। अब अगर हम यहाँ पे देखें इस मैदान पे ये दो मैचेस खेल चुकी हैं जिसमें सादिया इकबाल ने दो विकेट निकाले हैं और बैटिंग में एक का भी अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है। 28 का हाईएस्ट है निदा दार का। सबसे पहला नाम आपको मिलता है मुनीबा अली। विकेट कीपिंग में हम पहले ही बात कर चुके हैं कि मुनीबा अली अच्छी चॉइस है, तो यहाँ पे तो वैसे भी दिमाग नहीं लगाना। लेग स्पिन इनको दिक्कत देती है, एमिलिया केर है जो कि इस तरह की गेंदबाजी करती है और अगर आप इनका बैटिंग एवरेज देखेंगे तो लगभग 27 का बैटिंग एवरेज है, 90% का सिलेक्शन है। फिर है सिदरा अमीन। सिदरा अमीन 21% का सिलेक्शन। अब इनको ऑर्थोडॉक्स भी दिक्कत देती है, इनको लेग स्पिन भी दिक्कत देती है। सेकंड बैटिंग करते हुए 250 कर चुकी हैं, पर आ, हमारा मेन फोकस क्या है, न्यूजीलैंड वुमेन की तरफ। यहाँ पर दिमाग आप लगा नहीं पाओगे, रिस्क है, अगर ले लिया जाए ठीक है, एक बार 43 कर चुकी हैं इस टीम के सामने, वैसे तो दोस्तों ज़्यादा फायदेमंद है नहीं। अब अमीलिया केर का नाम आप एक बार फिर से देख पाएंगे। फिर है दोस्तों सदाब शमास, सात का बैटिंग एवरेज, जो कि कहता है कि मुझे मत लो टीम के अंदर। अभी की स्थिति तो यही बता रही है, अब ज़्यादा ही तुक्का लग जाए या किस्मत बहुत ही अच्छी हो तो एक अलग बात है। राइट आर्म मीडियम इनको परेशान करती हैं, यहाँ पे ली तुहू है, रोजमेरी मेर है और सोफी डिवाइन है। इसके बाद है निदा दार, नंबर चार पर बैटिंग करती हैं। ये कंफर्म प्लेयर है। क्यों है कंफर्म प्लेयर? एक तो चार ओवर पूरे डालेंगी, बैटिंग में नंबर चार पर आ जाएंगी और ऐसी बैटिंग है कि हाँ लगभग आपको पंद्रह रन बीस रन बना के दे सकती हैं, जैसे आप देख भी रहे हैं। सत्रह का बैटिंग एवरेज है और चौंतीस इनिंग में पच्चीस विकेट है। लगभग लगभग आप एक विकेट के लिए इनको ट्राई कर सकते हो। इनका दिन अच्छा रहता है तो ये वाइस कैप्टनसी का बहुत अच्छा काम करती हैं। लेफ्ट आर्म मीडियम और लेग स्पिन इनको थोड़ा परेशान करती है। इसके अलावा एमिलिया केर यहाँ पे इस तरह की गेंदबाजी करती हैं। ओमेमा सोहेल, ओमेमा सोहेल बैटिंग के साथ में गेंदबाजी कर लेती हैं। सोलह पारी में पंद्रह विकेट इनके पास में है। लोगों ने इनको काफ़ी ज़्यादा टीम में रखा है और ठीक ठाक है, एवरेज प्लेयर कह सकते हो आप। ऑर्थोडॉक्स और ऑफ स्पिन इनको ज़्यादा परेशान करती है। इसके बाद अगला नाम है आलिया रियाज। आलिया रियाज जब रेगुलर गेंदबाजी किया करती थी तब ज़्यादा बेहतर पिक थी। जब से इन्होंने गेंदबाजी कम की है, आप देख सकते हैं अट्ठाईस पारी में बैटिंग कर चुकी हैं और गेंदबाजी की है मात्र तीन पारियों में। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि गेंदबाजी ना के बराबर चल रही है, इसीलिए टीम में नहीं है। अगर गेंदबाजी करती तो रखा जाता। लेग स्पिन इनको भी दिक्कत देती है और एमिलिया केर इसीलिए कैप्टनसी की दावेदार हैं क्योंकि बहुत सारी प्लेयर ऐसी हैं जो लेग स्पिन के सामने फंस रही हैं। इसके बाद है इरम जावेद, छोड़ दीजिए, आठ परसेंट का सिलेक्शन कोई फायदेमंद नहीं है। इसके बाद अरूब शाह, सायदा अरूब शाह, तेरह पारी पांच विकेट इनके पास हैं, आठ मैचेस ऐसे निकले हैं विकेट भी नहीं मिल पाया।
इसके बाद नशारा संधू 27 का परसेंट का सिलेक्शन है, 28 पारी 27 विकेट। ये तो देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन जब आप न्यूजीलैंड वुमेन के सामने रिकॉर्ड देखोगे तो 6 में 3 है, ये उतना अच्छा नहीं है, इसीलिए इनको छोड़ के चल रहे हैं। अब अंतिम जो दो नाम है वो सादिया इकबाल और तौबा हसन का है। सादिया इकबाल की गेंदबाजी आप देखेंगे 35 में 47 विकेट है और रिसेंटली अगर आप उठाकर देखोगे ना तो एक विकेट कम से कम आ रहा है, मतलब 25 पॉइंट ऑलमोस्ट सेफ है, इसीलिए सादिया इकबाल टीम में है। बाकी अंतिम जो नाम है तौबा हसन का, इनको टीम में नहीं रख के चल रहा है, हालांकि इन्होंने कुछ समय पहले अच्छी गेंदबाजियां की थी। अब कैप्टन वाइस कैप्टन बहुत ईजी है, 90% लोग एमिलिया केर, अब तय करना है वाइस कैप्टन, तो क्या रहेंगे, एक तो सोफी डिवाइन, निदा दार, एक सूजी बैट और इसके अलावा आपके पास में एक ऑप्शन है रोजमेरी मेयर का। ये चार ऐसे ऑप्शन है जिनको हम captain vice captain sorry vice captain try कर सकते हैं। टीम कॉम्बिनेशन में दोस्तों जिन जिन लोगों को वीडियो अच्छे लगा हो वीडियो को लाइक और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। और फाइनल टीम जो मैं आपको दूंगा वो Telegram पे मिल जाएगी, इसके लिए डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक है, ज्वाइन करके रखिएगा। यहाँ पे देखें मुनीबा अली है, सूजी बैट्स है, प्लीमर है, एमिलिया केर, ले कैस्परेक, डिवाइन, ली तुहू, मेर और ई कार्सन के साथ में निदा दार और सादिया इकबाल टीम में मौजूद हैं। कोई भी बदलाव अगर करना हुआ तो वो मैं आपको Telegram पे बता दूंगा, Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और ध्यान रखिएगा, this game may be habit forming और financially risky, so please play responsibly. मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली वीडियो में एक बार फिर, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय महाकाल।